अच्छी बोड़ी बनाने के लिए कई लड़के जिम जोईन कर लेते हैं पर जब उन्हें अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते तो दो चा मैनों में ही जिम छोड़ देते हैं उन्हें रिजल्ट इसलिए नहीं मिलते क्योंकि वो कुछ न कुछ गलती करते हैं पर आपको पता होना हेल्ट, फिटनेस, ब्यूटी, डाइट, बाड़ी बिल्डिंग और सप्लिमेंट्स की रियल इंफरमेशन, धेट सारी होम रेमिडीज और कई मोटिवेशनल वीडियोज तो फ्रेंस, आज बात करेंगे उन गलतियों की, जिस वज़े से कई लड़कों की बोड़ी नहीं बन पाती, और उनका वज़न भी नहीं बढ़ पाता, अगर आपने इन गलतियों को सुधार लिया, तो बहुत ही जल्दी आपका वज़न बढ़ जाएगा, और अच्छी बोड सही समय पर भोज़न न करने से आपका पाचन खराब हो जाता है, आप चाहे वज़न बढ़ा रहे हैं या वज़न गटा रहे हैं, दिन में 5-6 बात थोड़ा थोड़ा जरूर खाएं, सही तरह खाना न खाने से आप दिन बद ठके ठके रहेंगे, और जिम में अपना 100% नही पानी ही है, अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं, तो दिन में कम से कम 7-8 गिलास पानी जरूर पीएं, अगर आप जिम जाते हैं, तो आपको 8-10 गिलास पानी पीना जरूरी है, आपने देखा होगा कि बाड़ी बिल्डर कहीं भी जाते हैं, तो हमेशा उनके पास पानी की बोटल जरूर होती है, पानी पीने से बाड़ी के विशाक्त परदात बाहर निकल जाते हैं, अगर आप पानी नहीं पी होगे, तो आपके स्किन रुकी हो जाएगी, आपके पिमपल्स निकल सकते हैं, तो इसलिए पानी दिन में जरूर पीएं, मिस्टेक नमबर 3, कर वर्काउट करें, आप गर पर ही वर्काउट कर सकते हैं, आप योगा कर सकते हैं, अगर आप गर पर ही वर्काउट करना चाहते हैं, तो इस पर वीडियो बनी है, जिसका लिंक उपर मिल जाएगा, आप देख सकते हैं, तो फ्रेंस, हेल्दी रहना हो, फेट रहना हो, बिल्डिंग कर रहे हैं तो आपको 7-8 घंटे की नींद जरूर चाहिए क्योंकि अगर आप नहीं सोगे तो आपके मसल्स डिपियर नहीं होंगे आपके मसल्स बड़े नहीं बनेंगे हमारे मसल्स अभी बड़े बनते हैं जब हम सोते हैं अक्सर देखा गया है कि लोग रात को मोबाइल पर या कंप्यूटर पर लगे रहते हैं उद्देर रात को सोते हैं जो की गलत है और अगले दिन पूरा ठके ठके से रहते हैं कुछ भी काम करने काम मन नहीं कहता इस वज़े से बीपी या डायबडी जैसी खतरनाग बिमारियां भी हो सकती है आँखों की रोशनी कमजोर हो सकती है मैमरी पावर भी कम हो सकती है इसलिए साथ से आठ गंटे की अच्छी नींद चरूर लें Mistake No.5 जादा स्ट्रेस में रहना जो लोग स्ट्रेसिया तनाऊ से दूर रहते हैं उनका शरीर फिट और स्वस्त रहता है हमेशा तनाऊ में रहने से मानस्यी को शाड़ीरिक स्वस्त्रे क celaब रहता है जादा तनाऊ में रहने से यादास्ट कमजोर हो सकती है माना की आजकर लोगों में स्टेस रहता है किसी को फैमिली का किसी को पढ़ाई का किसी को बिजनस का पर कोशिश करें कि तनाव से जितना हो सके दूर रहें इससे आप डिप्रेशन जैसे बीमारियों में भी चाह सकते हैं तो फ्रेंट्स ये थी वो कुछ मिस्टेक्स जिसे अगर आपने छो कोड़ दिया तो आप एकदम फिट रह सकते हैं तो फैंड्स वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नहीं जानकारी के साथ जिसे देखने के लिए सब्सक्राइब करना न बोलें तो मिलते हैं अगली वीडियो में बाइ दोस्तुम